नमस्कार, Bk Business Idea चैनल में आपका स्वागत है। यह video series का दूसरा पार्ट है और इस video में हम detergent powder बनाएंगे। बीस रुपए केजी का detergent powder बनकर तैयार हो जाएगा और उसमें आप खर्चा पैकेट का आता है, लेबर चार्ज आता है और खर्चा आता है जैसे भाड़ा हो गया, तो यह आप तीन रुपये किलो पीछे आप मान के चलिए। तो हमारा फाइनल detergent powder तेईस रुपये के जी का बनकर तैयार हो जाएगा। यह आप हर मार्केट में चला सकते हैं क्योंकि इसका क्वालिटी बढ़िया रहेगा, इसमें आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगा। अगर आप बनाना चाहते हैं इस फार्मूले से तो आप थोड़ा सा बनाकर चेक कर लीजिए। अगर आपके मार्केट में यह चल रहा है तो आप इसे चलाइए, नहीं तो मैं तो फार्मूला और भी दूंगा। अभी तो मैं दो फार्मूला हुआ इस video को लेकर, अभी आठ फार्मूला और है। तो मैं पहले सस्ते से कम रेट से ही चल रहा हूँ। अभी आने वाले video में मैं आप लोगों को सौ रुपये तक का फार्मूला दूंगा। आप सौ रुपये के जी तक का detergent powder बना सकते हैं। लेकिन यह मान के चलिए कि सौ रुपये के जी का detergent powder गांव में तो कभी नहीं चलेगा, लोकल मार्केट में, शहर में ही चलेगा, बढ़िया शहर होगा तभी चलेगा। तो क्या करना है, फार्मूला आप लोगों को पता रहना चाहिए। इस फार्मूला में देख लीजिए रॉ मटेरियल क्या क्या लगेगा। एसिड स्लरी छः के जी, अगर आपके पास बढ़िया क्वालिटी का है तो आप छः के जी यूज करिए, अगर थोड़ा लोकल क्वालिटी का है तो आप सात के जी यूज कर सकते हैं। सोडा एस बीस के जी, साल्ट साठ के जी, डोलोमाइट दस के जी, कास्टिक सोडा दो के जी, कलर दो के जी, परफ्यूम पाँच सौ ग्राम। सबसे पहले दो के जी कास्टिक सोडा लेना है और उसमें दो के जी वाटर डालना है। यह आप स्टील के बर्तन में ही घोलेंगे क्योंकि प्लास्टिक रहेगा तो यह गल जाएगा, क्योंकि इसमें जितना कास्टिक सोडा यूज हो रहा है उतना ही हम वाटर यूज करेंगे। कास्टिक सोडा का जब भी यूज करें आप हाथों में ग्लव्स, मुंह पर मास्क जरूर लगा लें। अब इसे हमें दस मिनट घोल लेना है और घोलने के बाद इसे पाँच घंटे के लिए रख देना है और पाँच घंटे बाद हम detergent powder बनाएंगे। पाँच घंटे बाद अब आपको जिसमें detergent powder बनाना है वह बर्तन आपको ले लेना है। अगर आपको मशीन में बनाना है तो आप मशीन में बनाएंगे, अगर आपको फर्श पर बनाना है फर्श पर बनाएंगे, और अगर आप थोड़ा सा बना रहे हैं किसी बर्तन में तो आप प्लास्टिक के बर्तन में बना सकते हैं। टब ले लीजिए। देखिए अब इसमें हम पहले सूखा आइटम डालेंगे। सबसे पहले साल्ट, सोडा ऐश, डोलोमाइट और इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम इसमें जो कास्टिक सोडा का घोल बनाकर रखे हैं वो इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे पाँच मिनट तक मिला लेंगे। अगर आप मशीन में बना रहे हैं तो आपको दो से तीन मिनट ही मिलाना पड़ेगा और अगर आप हाथों से बना रहे हैं तो आपको पाँच मिनट कम से कम मिलाना पड़ेगा। अब इसमें एसिड स्लरी डालेंगे और अच्छी तरह से मिलाएंगे।
अब इसके बाद कलर, उसके बाद परफ्यूम। अब यह detergent powder बनकर तैयार हो गया है। अब आप इसे घर पर यूज कर सकते हैं। अगर आपको बिजनेस करना है तो आप बिजनेस भी कर सकते हैं। और भी फार्मूला देखने के लिए आप चैनल पर बने रहें। चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। और अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। video देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।